parliament किसी के बाप की जागीर नहीं है, लेकिन बड़ी अफसोस की बात है कि उसी parliament के अंदर इस सेंगोल को स्थापित कर दिया, राजदंड को स्थापित कर दिया। ये भारत को लोकतंत्र को बिल्कुल खत्म करना चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी डेमोक्रेसी का दुश्मन है और संविधान का दुश्मन है। बहुत बड़ी हिटलरशाही है, ये बहुत बड़ा तानाशाही है। पर्दे के पीछे इनकी मंशा क्या है? उनको सिर्फ इतना ही लेना देना है, भारत में नफरत का माहौल बनाओ, भारत में भेदभाव की माहौल बनाओ और ईवीएम के सहारे चुनाव जीत जाओ। भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो देश में नफरत का वातावरण को बना करके देश में एक जाति विशेष के लोगों का वर्चस्व बनाना चाहता है। कोई भारतीय जनता पार्टी नया खेल खेलने वाली है और देश की जनता को संकट में डालने वाली है। देखिए, तो बहुत ही निंदनीय घटना है। भारत के इतिहास या दुनिया के इतिहास में पहली घटना है कि एक साथ सत्ता पक्ष ने इतने बड़े तादाद में बिल्कुल विपक्ष को सदन से बाहर करने का प्रयास किया है। हम समझते हैं बहुत बड़ी हिटलरशाही है, ये बहुत बड़ा तानाशाही है, लेकिन हम इनके पीछे का राज जानते हैं कि पर्दे के पीछे इनकी मंशा क्या है। भारतीय जनता पार्टी और संघ परिवार इस देश में कुछ और ऐसी निर्णय लेना चाहती है जो भारत के संविधान और भारत के लोकतंत्र के विरुद्ध है। जैसा कि आपको बता दूं, जिस संसद अभी नया संसद का निर्माण हुआ, उस संसद जो भारत का जो तासीर है, एक सेकुलर तासीर है। यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी जाति धर्म वर्गों का सम्मान है और उस हिसाब से इस देश के संविधान भी उसी तरह का है, जहाँ बाघ और बकरी दोनों पानी पीता है। लेकिन बड़ी अफसोस की बात है कि उसी parliament के अंदर आप लोगों ने देखा कुछ दिन पहले कि सेंगोल को स्थापित कर दिया, राजदंड को स्थापित कर दिया। और अभी कुछ दिन पहले आपने देखा कि कुछ दिन पहले एक नया बिल पास हुआ जो बिल्कुल कार्यपालिका का हिस्सा हुआ करता था, आपको चुनाव आयोग, इलेक्शन कमीशन। वो इलेक्शन कमीशन को सदन से यह भी पारित किया गया कि अब ये न्यायपालिका के दर्जे में होगा। तो हम समझते हैं कि ये भारत को लोकतंत्र को बिल्कुल खत्म करना चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी डेमोक्रेसी का दुश्मन है और संविधान का दुश्मन है। जिनको उनको चीन का चीन का डेमोक्रेसी यहाँ लाना चाहते हैं, चीन की प्रणाली, चुनाव प्रणाली भी यहाँ लागू करना चाहते हैं। अब कोई हिम्मत नहीं जुटा पाएगा।
वन नेशन वन इलेक्शन के चक, अ, सोच में है क्या?
लेकिन देखिए, अगर इस तरह की उनकी सोच है और उनको लगता है कि वन नेशन वन इलेक्शन का हम व्यवस्था बना दें तो भारत ये पाकिस्तान बनने में देर नहीं होगा, बांग्लादेश होने में टाइम नहीं लगेगा। देश की जनता सड़कों पर उतर करके इनकी नानी याद करा देगी।
देश की जनता इंतजार कर रही है, ईवीएम को भूला नहीं है। ये चार राज्यों से बड़ी उत्साहित है। ये चार राज्यों में इनका परिणाम आया है। तीन राज्यों में चुनाव, चुनाव के बाद जो सरकार बनाए हैं तो भारतीय जनता पार्टी का मनोबल बढ़ गया है और इनको अब कोई मतलब नहीं है कि जनता, जनता का काम हुआ है कि नहीं। जनता के बीच जो हमने वादा किया था, जनता के बीच जो मैनिफेस्टो भारतीय जनता पार्टी लेके गई थी, उनसे कोई उनको लेना देना नहीं है। उनको सिर्फ इतना ही लेना देना है, भारत में नफरत का माहौल बनाओ, भारत में भेदभाव की माहौल बनाओ और ईवीएम के सहारे चुनाव जीत जाओ। आज बड़ी समस्या है इस देश में। तो मैं स्पष्ट रूप से आपको बता दूं कि जो संसद में जो डेढ़ सौ सांसदों को सदन से बाहर करने का प्रयास किया गया है, ये भारतीय जनता पार्टी एक बड़ी सोची समझी संघ परिवार का चाल है। ये जरूर कोई ऐसा निर्णय सदन में लेना चाहती है भारतीय जनता पार्टी कि दो हज़ार चौबीस से पहले सदन में इस तरह का कोई नया कानून ला करके और देश को खतरे में डालना, संविधान को खतरे में डालना, एक सौ बीस करोड़ बहुजन समाज के लोगों के जो आज अस्मिता है उस पर प्रश्न चिन्ह लगाना चाहती है, उनकी ऐसी कोई सोच है।
सर, जैसे कि नया संसद जब से पार्लियामेंट बना है, नया पार्लियामेंट, तब से नया नया जैसे अभी दानिश अली के ऊपर सीधा जिस शब्द से इस्तेमाल किया गया मुसलमानों को, तो इस पे भी क्या कहना चाहते हैं, किस तरफ जा रहा है देश और क्या चाहते हैं?
देखिए, देखिए, पहला प्रयास नहीं है। भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है और संघ परिवार एक ऐसा, ऐसा संगठन है जो देश में नफरत का वातावरण को बना करके देश में एक जाति विशेष के लोगों का वर्चस्व बनाना चाहता है, एक जाति विशेष का धर्म को स्थापित करना चाहता है। भारत की जो सेकुलरिज्म है आज खतरे में है। आपने देखा, जिस सदन के अंदर आपने देखा, आज हमारे बीच शरद यादव जी नहीं है, लेकिन शरद यादव जी को सिर्फ एक कार्यक्रम में जाने के चलते उनकी सदस्यता को रद्द कर दिया गया, जिसका परिणाम है कि कुछ ही दिन में सदन की बर्बादी और भारत के बर्बादी का चेहरा नहीं देख पाए। सदन में जो हो रहा था उसे सदमा को झेल नहीं पाए शरद यादव, और शरद यादव अपने शरीर का परित्याग कर दिए। आपने देखा महुआ मोइत्रा के साथ क्या हुआ? आपने देखा नहीं अभी कुछ दिन और कुछ दिन पहले जो आनन फानन में आनन फानन में सत्र बुला करके जो महिला आरक्षण बिल है पास किया गया, और महिला आरक्षण में जो लंबे अरसे से जो डिमांड था, लंबे अरसे देश की जनता मांग कर रही थी कि आरक्षण में आरक्षण का व्यवस्था हो, लेकिन इस देश में एक ऐसा व्यवस्था उन्होंने बनाने का काम किया कि जो खास करके जो संपन्न वर्ग है, खास करके जो बहुत बड़ा पूंजीपति वर्ग है, उसको स्थापित करने के लिए इन्हों, इन्होंने ये आपको एक नया बिल लाया, महिलाओं के लिए बिल, और वो आवाम 33 परसेंट आरक्षण जो दिया गया, जबकि 50 परसेंट आरक्षण का मांग देश के लोग, बहुजन समाज के लोग मांग रहे हैं, लेकिन वहाँ जो 33 परसेंट आरक्षण दिया, जो जनरल दिया, जो बड़ी धोखा है, जो भगवती देवी जैसी सांसद वहाँ नहीं बन पाएगी। वहाँ पर कोई गरीब की बेटी, चप्पल सीने वाले का बेटी वहाँ पर 33 परसेंट आरक्षण का लाभ नहीं ले पाएगी, क्योंकि वहाँ हीरो हीरोइन, वहाँ हीरोइन जो बॉलीवुड के और हॉलीवुड में रहने वाले लोग, उनको लाभ देने के लिए नरेंद्र मोदी जी ने 33 परसेंट आरक्षण का प्रावधान किया। और जो देख रहे हैं लगातार, हमें हमें ऐसा डर है कि कुछ वैसे कुछ वैसे कानून लाना चाहते हैं जो इस देश को, देश की अस्मिता और देश की पहचान को मिटाकर देश की संस्कृति को मिटाने का इनकी बड़ी कोई योजना है।
क्या एक गृह उधर की तरफ जा रहा है क्या? सर, 1977 में इंदिरा गांधी, जो इंदिरा गांधी कांग्रेस पार्टी ने किया था, उसी को BJP दोहरा रही है। हर बार में देखा जा रहा है। 1977 हुआ, धारा एक सौ उन्नीस, धारा 370 हुआ, और जितनी भी कांग्रेस ने किया उसी को रिकॉर्ड तोड़ रही है। अभी राजीव गांधी ने जब एक बार कदम उठाए थे, ये अपने एक चौवालीस से अठहत्तर संसदों को रद्द किया और फिर कांग्रेस तुरंत गिरी, कुछ देर बहुत दिन के बाद कांग्रेस उभरी। क्या लग रहा है कि जब BJP जिस प्रकार से बौखलाई है, BJP लग, लगातार जिस प्रकार से एक एक के बाद एक बड़े कदम उठा रही है, क्या लग रहा है कि 2024 में BJP की फिर रिटर्न हो सकती है?
देखिए, आपको इसका परिणाम जो आपने प्रश्न किया है कि कांग्रेस में भी एक समय था जो चौहत्तर में इनका हिटलर शाही का नमूना आपने देखा था, तो उनको सजा सतहत्तर में मिला कि नहीं मिला? और राजीव गांधी की हत्या के बाद आज कह रहे हैं, आज कौन सी स्थिति है? आज सांसदों का आनंद फानन में निलंबन क्यों कर रहे हो? सांसदों की सदस्यता रद्द कर रहे हो। आज बताओ, इंदिरा गांधी की प्रिय जी की हत्या हुआ था, श्री राज स्वर्गीय राजीव गांधी जी को मैं नमन करता हूं कि वैसी कुछ परिस्थितियां देश में दंगे का स्थिति हो गया था, देश में कुछ सांसद जो जो अपनी मांगों पर अड़े थे, लेकिन आज बताइए, आज हमारे वो सांसदों को निकाला गया जो सिर्फ चाहते हैं बहस कराओ कि पार्लियामेंट सुरक्षित क्यों नहीं है। अगर इस देश का संसद सुरक्षित नहीं है, देश की सबसे बड़ी महापंचायत जहां देश के लोगों का भविष्य भविष्य टिका है, जहां भविष्य का फैसला होता है, आज संसद वहां एमपी सुरक्षित नहीं है। आप मुझे बताइए कि जो जो लोग बम लेकर के जो लोग बम लेकर के पार्लियामेंट के अंदर चले गए, काश अगर वो असली बम होता, असली बम होता तो सारे सांसद आज बचते क्या? आप बताओ प्रधानमंत्री बचते क्या? आप बताओ मोटा भाई गृह मंत्री बचते क्या? आप बताओ, ये सारे संसद खत्म हो जाता, सारे सांसद सदस्य खत्म हो जाते। अगर सांसद लोग मांग कर रहे हैं कि आप इस पे चर्चा कराइए, आप इस पे सदस्य, आप इस पे बहस कराइए, तो ये कौन सा पाप हो गया, कौन सी गलती हो गई कि भारतीय जनता पार्टी इतनी बड़ी सजा उन्हें दे रही है कि संसद से बाहर का रास्ता दिखा रही है। आज संसद से बाहर निकाल जाओ, क्या आप अकेला सत्ता पक्ष के लोग, भारत का ये, भारत का लोकतंत्र का अपमान नहीं है।
क्या एक आदमी को बचाने के लिए, BJP के एक मंत्री को बस संसद को बचाने के लिए पूरे 144 लोगों को कुर्बानी देना बहुत जरूरी पड़ गया, और वो भी विपक्ष के लिए? क्या आप समझ रहे हैं कि एक देश को किस तरफ मोड़ना चाह रहे हैं, किस तरफ जा रहा है देश, और क्या गृह युद्ध के तरफ देश प्रवेश कर दिया है?
देखिए, आपको मैं स्पष्ट रूप से कह दूं, भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा हिंदू एजेंडा है और हिंदू एजेंडा में जो राज छुपा है वो ब्राह्मण एजेंडा है। ब्राह्मण धर्म को बचाना चाहती है, क्योंकि ब्राह्मण धर्म ही बचेगा तभी ये भारतीय जनता पार्टी बचने वाली है। इसलिए एक नहीं, सिर्फ एक धर्म को बचाने के लिए, सिर्फ एक जाति को बचाने के लिए ये देश के 140 करोड़ लोगों को शहीद कर देना चाहती है भारतीय जनता पार्टी और संघ परिवार। इसलिए मुझे पूरा, पूरी आशंका है कि जो सदन में अभी हो रहा है, मुझे पूरा ऐसा विश्वास है कि कोई भारतीय जनता पार्टी नया खेल खेलने वाली है और देश की जनता को संकट में डालने वाली है भारतीय जनता पार्टी।
लेकिन सर, हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं, हिंदू राष्ट्र के लिए वो पार्लियामेंट बना रहे हैं, तो आप क्यों इतना परेशान हैं? वो तो दस जनवरी को क्या नाम है, जल्दी ही राम राम मंदिर का उद्घाटन भी करने वाले हैं, तो आप परेशान क्यों हैं इस विषय में?
देखिए आप
वो सरकार बनाए तो अपनी उद्घाटन करेंगे।
पत्रकार साहब, मैं उद्घाटन करने का विरोधी नहीं हूं, आप उद्घाटन कराइए, लेकिन बताइए आप क्यों ये भारत का प्रधानमंत्री होकर, भारत का गृह मंत्री होकर के आप क्यों बार-बार हिंदू धर्म पर जोर देते हो? बताओ, आप संख्या निकाल लो। आप जिस दलितों को अस्पृश्य समझते हो, अछूत समझते हो, उनकी संख्या भारत में 20% है और अगर उसके साथ शूद्रों को जोड़ लिया जाए तो उसको जोड़ लो तो 85% है। और उसके बाद अगर आप आंकड़ा में आना चाहते हो तो मैं गणना करना चाहता हूं, आप आंकड़ा निकाल लीजिए सिखों का, आप निकाल लीजिए ईसाइयों का, आप निकाल लीजिए पारसियों का, आप निकाल लीजिए बौद्धों का।
आप जातियां बना रहे हैं, वो जातियों में सबको हिंदू बना रहे हैं और हिंदू राष्ट्र में रखना चाह रहे हैं, आप उन, उनको उनके खिलाफ हो रहे हैं, क्या चाह रहे हैं आप?
आप अगर हिंदू, मैं तो कह रहा हूं कि आपको मुबारक हो, उनको मुबारक हो, मुझे हिंदू धर्म नहीं चाहिए, क्योंकि मैंने देखा है, हमने राम राज को भी देखा है, हमारे बाप दादों ने इसे आजमाया है और आजमाए को बार बार आजमाया नहीं जाता।
वो सबको एक कर रहे हैं, हिंदू हिंदू कर रहे हैं, और आप जातियां बांट रहे हैं।
आप मुझे बताइए, अगर इनको नहीं नहीं ठीक है, सोने की चिड़िया कहाँ थी वो सब लोग जानता है।
राम राज में सर सोने की चिड़िया थी देश।
ये राम राज में कभी सोने की चिड़िया नहीं हुआ। राम राज में अगर कुछ मिला तो यातना हुआ, राम राज में कुछ मिला तो घोड़ी से चढ़ने से उतारा गया, अगर राम राज में कुछ मिला है तो चप्पल को, जूते को सर पे रखना पड़ा है। राम राज में अगर कुछ मिला है तो सिर्फ और सिर्फ अपमान मिला है। राम राज में जानवरों को पैखाना करने का तालाब में छूट है, पक्षियों को छूट है, पर इंसानों को पानी पीने का छुड़ान है। हमें ऐसे राम राज नहीं चाहिए। ये भारतीय जनता पार्टी का मुबारक हो।
सर वो रा, राम राज में उड़न खटोला था, राम राज में उड़न खटोला से लोग सवार होते थे, पहले लैपटॉप था और पहले कंप्यूटर वो विज्ञान जिस वहाँ पे
पत्रकार साहब, हम कहना चाहते हैं, देखिए उस उड़न खटोला को भूलिए, जिस पे आपके बाप दादा कभी देखा नहीं, लेकिन जो वैज्ञानिकों ने बनाया है, जिस पे पाँच हजार में आप सफर करते हैं, हर व्यक्ति को उड़न खटोला का सपना पूरा हो सकता है। तो आप उस रामराज की ओर क्यों ले जाना चाहते हैं? आपको ले ही जाना है तो वैज्ञानिक राज की ओर ले जाइए, अंबेडकर राज की ओर ले जाइए, अंबेडकर अंबेडकर के संविधान की ओर लेके जाइए, जहां बाघ और बकरी दोनों पानी पी सके।
हम नहीं ले जा रहे, वो लेके जा रहे हैं। तब भी तो पानी पी रहे थे लोग उस वहाँ पे, राम राज में भी लोग जी रहे थे, खा रहे थे।
तो कौन मारा?
हाँ,
तो आप ही से पूछता हूं, shambhu को किसने हत्या किया? आप मुझे बताइए, एकलव्य का अंगूठा किसने काटा?
वो तो देशद्रोही थे ना, इसलिए।
नहीं दे तो बताओ, जो शूद्र उनके राज में सब द्रोही, देशद्रोही हो जाते हैं, तो हिंदू, कल भी हम हिंदू थे और आगे भी हमको हिंदू बनाने जा रहे हो। तो भारतीय जनता पार्टी पहले वेदों में सुधार कर ले, हमें हमें हिंदू ना बनाए, हमें ब्राह्मण बना ले, हमें स्वर्ण बना ले, फिर हम तैयार हैं आपके साथ जाने के लिए तैयार।
तब आप पार्लियामेंट नहीं चलने देंगे लग रहा है,
पार्लियामेंट किसी की बाप की जागीर नहीं है पत्रकार साहब।
हिंदू राष्ट्र नहीं बनने देंगे आप।
लेकिन हम कह रहे हैं हिंदू राष्ट्र भारत कभी नहीं था, आज भी नहीं है, और लाख प्रयास कर ले ये भारत कभी हिंदू राष्ट्र नहीं बनने वाला है। मैं दावे के साथ ये बात कह रहा हूं।
तो ये जो मोदी जी चाह रहे हैं, BJP चाह रही है कि देश में जिस जिस प्रकार से चीन है, एक ही राज्य एक ही नेशन, और उसी तरह से देश में हो जाए तो क्या गुनाह है?
देखिए, हम कह रहे हैं कि हर देश, आज आज चीन से अगर आप कंपैरिजन करते हैं, आप अगर चीन से और जापान से मुकाबला करना चाहते हैं, आप अगर कोरिया से मुकाबला करना चाहते हैं, क्या भारत वैसी परिस्थिति में है? क्या भारत का भारत उस ग्लोबलाइजेशन का ग्लोबलाइजेशन का बोझ नहीं झेल सका भारत? आज भी इंटरनेट से लाखों नहीं करोड़ों लोग दूर हैं। तो बताओ आप कैसे, आप अमेरिका के खाली नाम, आप चीन का नाम ले रहे हो, जापान का और कोरिया का नाम ले रहे हो, तो हम कहते हैं पहले चीन बनाओ। चीन में जातियां नहीं है, चीन में धर्म धार्मिक कट्टरता नहीं है, चीन में नफरत नहीं है, चीन में आम आदमी विकास की ओर बढ़ रहा है, वहाँ जाति अस्पृश्यता नहीं है, वहाँ कोई मकान छोड़ने के बाद वहाँ का मुख्यमंत्री गंगा जल और दूध से नहीं धुलवाता है। तो बताइए, आप पहले अगर चीन से कंपैरिजन करना चाहते हैं तो पहले भारत अपने आप को स्वर्ण कहना बंद कर दीजिए, अपने आप को ऊंचा कहना बंद कर दीजिए, आप अपने आप को भगवान कहना बंद कर दीजिए, उसके बाद चीन की बात करिएगा।
सर
तो आप इस देश में भाग्य और भगवान की ओर कहाँ ले जाना चाहते हैं? अगर ले जाना है तो हमें कुछ मिला है और आपको कुछ मिला है। आपकी हिम्मत कहाँ से मिली है? आपको कुछ मिली है तो आपका, आपको कुछ मिला है तो अंबेडकर बाबा साहब का संविधान से मिला है। आप संविधान के साथ चलने की बात करिए।
आप
हमको दिया है तो बाबा साहब ने दिया है, हमें कुछ दिया है तो हमें संविधान ने दिया है, इसलिए हमारा ईश्वर बाबा साहब है।
सर।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को Subscribe करने के लिए रेड कलर के Subscribe बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।